हेलो गाइस, नमस्कार और आपका स्वागत है इस नया वीडियो में। और ये वीडियो है इस पार्ट, इस सीरीज़ का पार्ट एट है और इसमें हम लोग सीखने वाले हैं कैसे हम व्यू पेजर को, एडाप्टर को क्रिएट करते हैं। यार बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इस चीज़ में आपको ध्यान देना है ताकि आपकी जो ये जो आप ऐप बना रहे हैं यूआई डिज़ाइन वो क्रैश ना करे, क्योंकि ये जावा कोडिंग है और जावा कोडिंग में अगर आप एक मिस्टेक करते हो तो आपकी ऐप जो है ऑटोमेटिक क्रैश हो जाएगी। और मैं आपको बता दूं क्लियरली कि all code available in description box. अगर आप इस पैकेज को बाय करना चाहते हो तो यहाँ आपको कम दामों में आपको पैकेज बाय करने को मिल जाएगा, वो भी इंडियन करेंसी में, कोई डॉलर डॉलर में नहीं। तो यहाँ आपको देखिए डायरेक्टली करना क्या है, सीधा जाना है प्रोजेक्ट पर और यहाँ देखिए जो हमने बनाया था यहाँ login, मेन एक्टिविटी और साइन अप। अगर आपने अभी तक हमारा पिछले वीडियो नहीं देखा है तो यार मैं आपको कम सजेस्ट करता हूँ कि यार आप पहले पिछला वाला वीडियो देखें, उसके बाद इस वीडियो पर जंप करें, क्योंकि वैसे ही आपको समझ में आने वाले नहीं है, क्योंकि ये कंप्लीट सीरीज है। यहाँ आप पूरा सीरीज देखिएगा तो ही आपको समझ में आएगी और साथ ही साथ इस चीज़ को आप यूज़ कर सकते हो अपने ऐप में इम्प्लीमेंट करके। तो यहाँ करना है राइट क्लिक, एक लेना है क्लास हमको, तो यहाँ लेंगे जावा क्लास जिसका नाम रहेगा ViewPagerAdapter. ViewPageAdapter लिया और इसका जो क्लास, इसका देखिए यहाँ टैब जो रखना है क्लास में यहाँ रखना है और सीधा इसको एंटर कर देना है। देखिए आपके सामने यहाँ एक न्यू पेज बन के आ गया, ठीक है। अब चलना है हमको गूगल क्रोम में, क्योंकि आपको इस वीडियो में कॉपी पेस्ट तो करवाऊंगा लेकिन साथ में आपको समझाऊंगा भी, क्योंकि आपकी टाइम ज़रूरी है, आपकी टाइम को कम से कम मैं लूँ, इस चीज़ का मैं ध्यान जरूर रखूँगा। तो यहाँ डायरेक्टली इसको चलना है सीधा गूगल क्रोम पर और यहाँ टाइप करना है मैं अपना मेरा वेबसाइट का नाम click to code dot in, enter करना है। सीधा यहाँ देखिए फर्स्ट वेबसाइट में क्लिक करना है आपको और उसके बाद यहाँ और यहाँ आना है आपको यूआई डिज़ाइन पर क्लिक करना है। और ये वीडियो एक्चुअली पार्ट एट है तो यहाँ आपको पार्ट एट पर ही क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ आपको बताया गया है किस तरह यहाँ वर्क करता है नहीं करता है। तो यहाँ देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक्सटेंड करेंगे कहाँ से, पेजर अडाप्टर से। देखिए यहाँ हम कॉपी पेस्ट करेंगे लेकिन कुछ कुछ कोड करेंगे, हर कोड कॉपी पेस्ट नहीं करने वाले हैं, इस बात को आपको ध्यान देना है। तो यहाँ देखिए यहाँ दिया हुआ है extend page fragment page adapter, तो मैं डायरेक्टली इसको एक्सटेंड करूँगा। यहाँ मैं चलता एक्सटेंड फ्रैगमेंट पेज अडाप्टर, देखिए ये है, ठीक है। उसके बाद नीचे दिया हुआ है कुछ वेरिएबल, उसको हम डायरेक्टली यहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो राइट क्लिक कॉपी और इसके नीचे हम इसको पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो भी आएगा एरर यहाँ, तो आपको इंपोर्ट क्लास कर देना है और लिस्ट को भी यहाँ से इंपोर्ट क्लास कर देना है, फ्रैगमेंट को भी यहाँ से आप इंपोर्ट क्लास कर देना है। ये हो गया इतना।
उसके बाद आपको अब यहाँ क्या करना है, वेबसाइट में यहाँ बोला गया है लेना है वो कंस्ट्रक्टर। तो मैं आपको रिकमेंड कर दूंगा कि यार आप कंस्ट्रक्टर यहाँ से कॉपी पेस्ट नहीं कीजिएगा, क्योंकि आपको यहाँ देखिए दिया हुआ है यहाँ we can create constructor class, you can use shortcut method, press the alt and insert button, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है। तो यहाँ चलते हैं वापस अपना वेबसाइट के अंदर में और यहाँ हम लोग टाइप करेंगे, सिर्फ लिखेंगे यहाँ कंस्ट्रक्टर, तो कंस्ट्रक्टर और इसके नीचे अल्ट इंसर्ट दबाएंगे और यहाँ देखिए दिया हुआ कंस्ट्रक्टर क्लिक करेंगे, एंटर कर देंगे। तो देखिए यहाँ क्लियर हो गया, दोनों सेलेक्ट नहीं करना है, एक ही सेलेक्ट करना है। मैं आपको एक बार फिर से दिखा दूँ क्लियरली, ये चीज़ आपको नोटिस करना बहुत ज़रूरी है। अल्ट इंसर्ट कंस्ट्रक्टर, देखिए जो यहाँ सेलेक्टेड है वो रहने देना है, कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली इसको क्लिक करना ओके। ये देखिए हमारा हो चुका है। अब हमको यहाँ गेटर का निकालना है टाइम, तो उसके लिए क्या करेंगे, डायरेक्टली हम चलते हैं वेबसाइट पर। तो वेबसाइट पर जाने से बढ़िया है, बेटर है क्या है कि टोटली काम अब यहीं से करेंगे। देखिए यहाँ आ रहा है ऊपर में एरर, ये जो एरर आ रहा है यहीं जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ इम्प्लीमेंट मेथड का यहाँ आ जाएगा सिस्टम और डायरेक्टली इसको करना ओके। देखिए टोटली एरर यहाँ हट जाएगा ऑटोमेटिक। अब ये जो आया यहाँ सामने देखिए क्या आया, ये जो आया गेट आइटम को और गेट काउंट का। तो हम लोग चेक करते हैं कि यहाँ वेबसाइट में गेट आइटम का गेट, गेट आइटम और गेट काउंट, तो सिर्फ गेट आइटम में हम क्या करेंगे, वहाँ जो लिखा हुआ है रिटर्न, इस रिटर्न को सिर्फ कॉपी करेंगे वापस और यहाँ जो दिया हुआ देखिए गेट आइटम में रिटर्न, इसको रिप्लेस कर देंगे पहला। दूसरा आएंगे वेबसाइट पर, यहाँ जो दिया हुआ है गेट काउंट में रिटर्न, इस रिटर्न को खाली सिर्फ कॉपी करेंगे और यहाँ इस जो दिया हुआ रिटर्न यहाँ इसको हम लोग यहाँ से रिप्लेस कर देंगे। बहुत इजी है, कोई बड़ा चीज़ नहीं है यहाँ। देखिए वो इतना हो गया। अब करना क्या है, सीधा अब नीचे में आना है और यहाँ कुछ बनाना है। तो यहाँ गेट पेज Title, तो ये जो दिया हुआ है गेटर के लिए और सेटर दोनों के लिए दिया जाता है। तो या ऐसा करते हैं हम इसको सीधा इसको डायरेक्टली यहाँ से कॉपी करते हैं और इसके नीचे यहाँ हम लोग पेस्ट कर देते हैं। जो भी आएगा एरर आएगा उसको आपको क्लास को इंपोर्ट कर देना, एरर हट जाएगा। उसके बाद यहाँ हम लोग इसको दोबारा यहाँ कॉपी करेंगे, जो फ्रैगमेंट को हम लोग ऐड करेंगे और इसको नीचे, इसके नीचे इसको हम लोग यहाँ पेस्ट कर देंगे। देखिए टोटली काम हमने यहाँ कर चुके हैं और कुछ नहीं करना है, हमारा टोटली काम जो था यहाँ हो चुका है। ये जो भी एरर आ रहा है इस एरर को आपको कुछ नहीं करना है, क्योंकि ये एरर तब कंप्लीट होगा जब हम इस कोड को मेन एक्टिविटी में इम्प्लीमेंट करेंगे। क्योंकि ये जो सिर्फ हमने बनाया था अडाप्टर, लेकिन अभी तक हमारा जो ऐप है कम्प्लीटली शो नहीं हुआ है, क्योंकि इसीलिए मैं आपको लास्ट में ऐप को रन नहीं करवा रहा हूँ, क्योंकि यार यहाँ रन करेंगे तो हमारा ऐप ऑटोमेटिक क्रैश करने वाला है। तो जब तक हमने क्लियरली कोई कोड को इम्प्लीमेंट नहीं कर लेंगे तब तक हम इस ऐप को यूज नहीं करेंगे, रन नहीं करेंगे। इस बात को आपको ध्यान देना है, ठीक है।
तो सबसे पहले करना कितना हो गया, तो यहाँ आपको डायरेक्टली आपको करना है रीअरेंज, तो कंट्रोल अल्ट शिफ्ट और एल दबाइए, या फिर आपको कंट्रोल अल्ट और शिफ्ट दबाइए तो एल दबाइए तो ऑटोमेटिक जगह रीअरेंज हो जो भी होगा। और ये हमारा जो काम था ViewPagerAdapter का ये हो गया है, और साथ ही साथ हमारा ये वीडियो भी कंप्लीट हो गया है। अब जो लास्ट वीडियो है, लास्ट टॉपिक जो है इसका, वो कल देख, देखने को मिलेगा आपको, और उसमें कंप्लीट फाइनल होने वाला है कि कैसे ये वर्क करता है। उसमें हम लोग हर डेमो देखेंगे और उसके बाद हम लोग आगे बात करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।